नमस्कार प्यारे साथियों, मैं रवि कुमार आप सबका Examcart Live चैनल पर स्वागत करता हूं। आज मैं आप सबके लिए SSC CHSL 2022-2023 के सेशन का 26 जून 2023 को मेंस हो चुका है और उसका कल परसों मतलब 2-3 दिन में आपकी आंसर की के फॉर्म में आपको पीडीएफ प्रोवाइड हो चुकी है कि आप अपना ऑब्जेक्शन भी दायर कर सकते हो कि कौन सा क्वेश्चन गलत है, कौन सा क्वेश्चन गलत नहीं है। तो उसी को देखते हुए मैं आप सबके लिए SSC CHSL Mains का मैथ का पेपर सॉल्व करवाने के लिए उपस्थित हुआ हूँ। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन क्या है हमारा, हम देखिए आपको पूरा एक क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व करवाएंगे कि उसकी अप्रोच क्या होनी चाहिए, क्या नहीं होनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, दो, दो उम्मीदवारों के बीच चुनाव में पंजीकृत मतदाताओं में से 20% ने मत नहीं दिया। जैसे मान लो मैं कह रहा हूं टोटल जब वोट पड़े तो मान लिया 100% पड़े, मान के लिया हमेशा 100% पड़ता है। मैं कह रहा हूं पूरा एरिया था 1 लाख का, उसमें से अठा-, अस्सी हज़ार लोगों ने वोट दिया, तो वोटों की संख्या तो मेरे लिए पूरी 100% ही मानी जाएगी, उसी पे हार जीत का फैसला हुआ। तो मेरे को पता चल गया टोटल वोट कितना है। मैंने कहा टोटल वोट है मेरे पास कितना, 100। समझो एक चीज़ कितना है, 100 है। कोई डाउट क्लियर है? मैंने कहा 100 एक्स है, ऐसे मान लीजिए, कोई डाउट। अब क्वेश्चन है 20% ने वोट ही नहीं दिया, तो इसका मतलब ये है कितने वोट मिले हैं, 80% वोट मिले हैं, मतलब वोटों की संख्या कितनी मिली है, 80 एक्स मिली है। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। अब क्वेश्चन ये है विजेता को पंजीकृत मतदाताओं का, अच्छा इसमें 40 मत क्या है, अवैध है, 40 मत क्या है इसमें अवैध हैं, तो 40 मत मैंने अवैध कर दिए, तो बताओ 40 में माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या जाएगा, वैधों की संख्या है, तो बताओ वैध कितनी है, मेरे पास है अस्सी एक्स माइनस चालीस। बताओ कोई डाउट इसमें, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है, ये चीज़ क्लियर है। आगे समझने, अब कह रहा है 42% विजेता उम्मीदवार को प्राप्त हुए, किसमें से, 42% इसमें से प्राप्त हुए, मतलब मैं ये कहूँगा अस्सी एक्स में से, मैं कहूँगा अस्सी एक्स में से अस्सी एक्स माइनस चालीस में से कितना मिला, मुझे मिला 42%, मतलब बयालीस एक्स मिला। कितना मिला, बयालीस एक्स मिला, किसका, पंजीकृत मतदाताओं का, मतलब जो वोट डले हैं इसका 42% मत मिला है, ये तो है भाई इसका 42%। अब बताओ कि दूसरे वाले को तो इसमें से ही तो माइनस होके मिलेगा, तो दूसरे वाले को मिलेगा अस्सी एक्स माइनस चालीस माइनस बयालीस एक्स। बताओ कोई डाउट इसमें, क्योंकि उसने कहा है विजेता उम्मीदवार को पंजीकृत, पंजीकृत मत में से 42% मिला है, तो इसका 42% होगा 42x। हारने वाले को मिला इस वाले में से जो वैध मत हैं, जो हमारे वैध मत हैं, ये क्या है, ये है हम आपके पास वैध मत, ये क्या है, वैध मत है। वैध मत में से इतना वोट आपको मिल चुका है, तो हारने वाले को मिला है अस्सी एक्स माइनस चालीस माइनस बयालीस। कोई डाउट तो नहीं है, ये चीज़ क्लियर है। चलिए देखिए 80 में से 42 गए तो कितने बचे, 38 बचे, तो बताओ यहाँ रह गए 38 एक्स माइनस चालीस। अब बताओ हार जीत का फैसला इन दोनों के बीच में होगा कि नहीं होगा? हाँ जल्दी बताइए, क्या इन दोनों के बीच में हार जीत का फैसला होगा? हाँ होगा। तो बताओ दोनों का अंतर कितना हो गया? बयालीस में से अड़तीस गए, चार एक्स और माइनस माइनस प्लस हो गए, तो ये हो गया फोर एक्स प्लस चालीस। तो हमने कहा ये हो गया फोर एक्स प्लस चालीस। कितने से हार जीत का फैसला हुआ है? हार जीत का फैसला हुआ है 112 नंबर से। कितने से? 112 मतों से हार जीत का फैसला हुआ है। तो पता चल गया फोर एक्स इक्वल टू कितना हो गया? 112 में से चालीस गए तो कितने बचे? बहत्तर बचे। कितने बचे? बहत्तर बचे। कोई डाउट? तो एक्स बराबर कितना होगा? अठारह चौक बहत्तर। कितना हो गया? अठारह चौक बहत्तर। एक्स की वैल्यू कितनी हो गई? अठारह हो गई। तो उसने पूछा क्या है? उसने पूछा पंजीकृत मतदाताओं की संख्या कितनी है। पंजीकृत मतदाता कौन से? यही तो है पंजीकृत। कितना है ये? हंड्रेड एक्स है, तो मतलब ये हो गया हंड्रेड एक्स। कितना हो गया? हंड्रेड गुणा अठारह। तो आंसर आ गया कितना? अठारह सौ आंसर। कितने मत हैं टोटल? टोटल मतों की संख्या कितनी थी? अठारह सौ मत। कोई डाउट इसमें? ये चीज़ क्लियर है? आगे समझने में बहुत आराम तरीके से पढ़ाऊंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। चीज़ क्लियर है तो बताओ ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर आपका हो गया फोर। ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर आपका हो गया फोर। कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है? चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, हटा दें इसे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है? अरुण और भारती की आयु का अनुपात। तो मैंने कहा देखिए अरुण के लिए मैंने लिखा ए और भारती के लिए लिखा मैंने बी। तो मैंने कहा A plus B, A plus B कितना है? चौबीस है। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है? अब कह रहा है अरुण बड़ा है, ठीक है, अरुण बड़ा है। यदि अरुण और भारती की आयु दो गुनी कर दी जाए, मतलब अब क्या कर दूं? दो गुनी कर दूं, क्या कर दूं? दो गुनी। क्लियर है? तो उनका अंतर, अब वो यहाँ कह रहा है अंतर कहा है उसने, क्या कह रहा है? अंतर कहा है। तो मैंने कहा अंतर कितना है? अंतर कितना है? आठ वर्ष का। तो बताओ दो कॉमन लिखे कट गया तो ए माइनस बी बराबर होगा चार। कोई डाउट इसमें? दोनों को सॉल्व करेंगे तो आपको पता नहीं है, पता होना चाहिए बड़ा नंबर कौन सा ए है तो प्लस करने पे ए निकलेगा और छोटा नंबर है बी तो माइनस करने पे बी निकलेगा। डायरेक्ट बस याद रखो, मैं अगर प्लस करूँगा ये होगा टू ए, भाई इनको भी प्लस कर लिया तो ये कितना हो गया? अट्ठाईस हो गया, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई? ए की वैल्यू आ गई चौदह वर्ष। कोई डाउट? अच्छा यही पूछूं मैं कि भारती की आयु कितनी होगी, तो भारती की आयु छोटी है तो माइनस कर लो, तो माइनस करने पे अगर टू बी इक्वल टू चौबीस में से चार गए बीस बचे, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई? दस आ गई। ये चीज़ क्लियर है? ये चीज़ सीख लो, ठीक है ना। आप मेंस देने जा रहे हो, आपको ये चीज़ पता होना चाहिए, ये नहीं आप इसको प्लस माइनस करो, कुछ नहीं है। प्लस करो टू ए तो ये कितना हो गया? अट्ठाईस हो गया, माइनस करोगे टू बी, ठीक है ना, माइनस करना है लेकिन आएगा प्लस जोड़ने पे ही, इसको माइनस कर लो कितना हो गया? बीस हो गया। कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है? तो कितना हो गया? बी की वैल्यू आ गई दस, मतलब भारती कितने साल की है? दस साल की है, तो अरुण कितने साल का है? चौदह साल का। तो बताओ ऑप्शन कौन सा हो गया? ऑप्शन हो गया आपके पास तीसरा। कोई डाउट इसमें? ये चीज़ क्लियर है? ये चीज़ क्लियर है कि नहीं? एक स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूँ मैं आपको, लेकिन आपको पूरी थ्योरी नहीं समझाऊंगा, आपको जो अप्रोच अच्छी होनी चाहिए वही अप्रोच आपको मैं समझाता जाऊंगा। क्लियर है? चलिए देखिए अगला क्वेश्चन।
Question number second third question, निम्नलिखित अनुपातों को सही अवरोही क्रम में ज्ञात कीजिए। अवरोही क्रम क्या होता है, जल्दी बताइए। अवरोही क्रम क्या होता है, जल्दी बताइए। अवरोही क्रम क्या होता है, बताइए, करिए इसे। देखिए देखिए अवरोही क्रम होता है घटता हुआ क्रम, मतलब सबसे पहले आएगा बड़ा नंबर, फिर उससे छोटा नंबर, मतलब घटता हुआ क्रम। क्या होगा ये, घटता हुआ क्रम। अब देखो जब भी ऐसे क्वेश्चन आया तो कुछ नहीं करना है हमें, कुछ नहीं करना है। तीस, पंद्रह, पचास, बीस, इस सभी का एलसीएम लोगे तो इसका एलसीएम लेंगे तो ये क्या आ जाएगा कितना, छह सौ। क्लियर है, कितना आ जाएगा छह सौ, तीन सौ ले लो एलसीएम, कितना आ जाएगा तीन सौ एलसीएम आ गया। तो बताओ तीन सौ बनाने के लिए यहाँ क्या चाहिए, दस का मल्टीप्लाई और कर दूं तो ऊपर वाला नंबर हो गया एक सौ सत्तर। कोई डाउट? चलिए तीन सौ बनाने के लिए पांच दूनी पंद्रह दूनी तीस, मतलब बीस का गुणा कर दूं, बीस का गुणा किया कितना हो गया एक सौ चालीस हो गया। कोई डाउट, कोई दिक्कत? भाई पचास का गुणा किया छः, सत्ताईस छः कितने हो गए, तो सात छः बयालीस, सात छः बयालीस है ना, सात दूनी चौदह, चौदह और चार कितने हो गए, चौदह और चार हो गए आठ, ठीक है ना, क्लियर। अच्छा छः, छः है ना, तो छः दूनी बारह, एक सौ बासठ हो गया, कितना हो गया ये एक सौ बासठ। कोई डाउट इसमें, कितना हो गया एक सौ बासठ। अब क्वेश्चन है ग्यारह के लिए, तो अगर मैं इसको बी से बी से डिवाइड करूँ तो कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह का मल्टीप्लाई कर लूँ तो पंद्रह का मल्टीप्लाई कर लूँ पाँच, पाँच और एक छः और एक। अब बताओ सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, एक सौ बहत्तर, एक सौ सत्तर है। एक सौ सत्तर की भिन्न कौन सी, सत्रह बटे तीस। फिर कौन सी एक सौ बासठ, एक सौ बासठ की भिन्न सत्ताईस बटे सत्ताईस बटे पचास। फिर कौन है, अच्छा एक सौ पैंसठ है ना, एक सौ पैंसठ वाले ले लो, ग्यारह बटे ग्यारह बटे बीस, ग्यारह बटे बीस। फिर ले लो सत्ताईस बटे पचास, सबसे छोटी कौन सी एक सौ चालीस, मतलब सात बटे पंद्रह। तो आंसर कितना आ गया सत्रह बटे बीस, ग्यारह बटे, तो ऐसे देख ले सत्रह बटे तीस, कोई है ऐसा? हाँ, ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर हो गया आपके पास दो। कोई दिक्कत तो नहीं है, ये चीज़ क्लियर हुई कि नहीं हुई, आगे समझने। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है, कोई धनराशि साधारण ब्याज पर चार वर्ष में स्वयं की दो गुनी हो जाती है। देखिए जब भी साधारण वर्ष की बात करें हमें पता होना चाहिए साधारण वर्ष में क्या होता है, ब्याज जो होती है, ब्याज जो होती है हर साल की, हर साल की क्या होती है, समान होती है। ये तो है, मान लो मेरी एक साल की ब्याज दस रुपये है तो दूसरी साल की भी ब्याज क्या होगी, दस ही होगी, तीसरी की भी दस होगी, चौथी की भी दस होगी। लेकिन यहीं अगर सिलेक्शन आ जाए किसका, कंपाउंड इंटरेस्ट का, मतलब कंपाउंड इंटरेस्ट पे ब्याज लगाऊं तो एक साल की और साधारण ब्याज की एक साल की दोनों की ब्याज क्या होती है, समान होती है। लेकिन क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज में ब्याज के ऊपर ब्याज लगता है, इसलिए हर साल वहाँ क्या होती है, ब्याज चेंज होती है। लेकिन साधारण ब्याज में हर साल ब्याज क्या होती है, समान रहती है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो कह रहा है क्वेश्चन चार वर्ष में, चार वर्ष में दो गुनी हो गई। तो देखिए जब भी शब्द ऐसे आए कितनी गुनी हो जाती है, हो जाती है आ जाए, हो जाती है, बन जाती है, ऐसे शब्द आए, हो गई, हो गई, बन जाएगी, ऐसे शब्द कभी भी आ जाए तो बस आंख बंद करिए और इन शब्द को बोलिए मिश्रधन। ये क्या है, मिश्रधन। ऐसा क्यों? क्योंकि मिश्रधन क्या होता है, मिश्रधन होता है मूलधन प्लस ब्याज, ये तो होता है मूलधन प्लस ब्याज। तो ये क्या है भाई, मेरे पास बनकर आ रही है, तो बताओ इसमें गुनी है तो बताओ एक रहा होगा क्या आपका प्रिंसिपल और एक रहा होगा आपका इंटरेस्ट। तो मतलब यह है हर साल का इंटरेस्ट समान होता है। तो मैंने कहा चार साल के लिए, चार साल के लिए कितना ब्याज मिल रहा है, एक ब्याज मिल रहा है। कितना ब्याज मिल रहा है, एक इंटरेस्ट मिल रहा है। कितना मिल रहा है, एक इंटरेस्ट मिल रहा है। बताओ यहाँ तक कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है, ये चीज क्लियर है। अब क्वेश्चन उसी ब्याज की दर पर कितने समय में सात गुनी हो जाएगी, कितनी गुनी की बात कर रहा है, सात गुनी की बात कर रहा है। मतलब क्या है, इसमें एक तो आपका पास प्रिंसिपल है, तो बताओ छह क्या है, छह आपके पास क्या है, इंटरेस्ट है। इंटरेस्ट समान रहता है भाई, एक इंटरेस्ट कितने साल में बन रही है, चार साल में, फिर चार साल में एक बनेगी, फिर चार साल में एक बनेगी, फिर चार साल में एक बनेगी। तो बताओ क्या मैं इसमें ऐसे ना कर लूं, इंटरेस्ट में यहाँ छः का गुणा कर लूं तो ये कितनी इंटरेस्ट बन जाएगी, छः इंटरेस्ट बन गई, कितने में, छः चौक चौबीस साल। कितना आंसर आ जाएगा, चौबीस वर्ष। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत है, कोई डाउट तो नहीं है। क्वेश्चन करना कैसे है ये समझना है। आप मेरी थ्योरी पे मत समझिए कि मैं आपको कितना समझा रहा हूँ, मैं आपको समझा इसीलिए रहा हूँ ताकि आपको क्वेश्चन में कोई दिक्कत ना आए बस। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। आगे समझ चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए क्वेश्चन है निम्नलिखित आंकड़ों की माध्यिका। देखिए माध्यिका क्या होती है, माध्यिका क्या होती है इस चीज को समझो। देखिए माध्यिका होती है, पहले इसको आरोही क्रम में, पहले इसको किसमें, आरोही क्रम में लिखना होता है, ठीक है ना। पहले इसको आरोही क्रम में लिखेंगे, क्लियर है। अगर संख्या, अगर संख्याओं के पदों की, जो पदों की संख्या है अगर विषम है तो कुछ नहीं करना, डायरेक्ट आंसर आ जाता है। अगर सम है तो वो भी कुछ नहीं करना है, तो वो भी डायरेक्ट आ जाता है, अगर सम है तो संख्या। चलिए पहले देखिए सबसे छोटा नंबर कौन सा, सबसे छोटा नंबर कौन सा, बारह दशमलव दो, बारह दशमलव दो। फिर कौन सा नंबर है, फिर नंबर तेरह दशमलव पाँच, फिर कौन सा तेरह दशमलव पाँच। फिर कौन सा सबसे छोटा नंबर है, सबसे छोटा नंबर है फिर आपके पास एक सौ चौदह दशमलव एक, एक सौ चौदह दशमलव एक। फिर कौन सा नंबर है, एक सौ सोलह दशमलव छः, एक सौ सोलह दशमलव छः। फिर कौन सा है, फिर है आपके पास एक सौ अठारह, एक सौ अठारह दशमलव सात, कोई डाउट? फिर कौन सा है? एक सौ इक्कीस है। फिर कौन सा है? एक सौ इक्कीस दशमलव तीन है। फिर कौन सा है? एक सौ उनतीस दशमलव सात पाँच है। फिर कौन सा है? एक सौ छत्तीस दशमलव छः है। ये चीज़ समझ में आ गया। अब बस काउंट कर लो नंबर ऑफ टर्म कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अगर सम हो जाए तो बस तीन इसको उठाओ, तीन यहाँ से उठाओ, तो बचे कितने? दो। हमेशा बीच की संख्या को क्या बोलते हैं, बीच के अंक को क्या बोलते हैं? माध्यिका बोलते हैं। माध्यिका का मतलब होता है sum of all number upon total number. बस माध्यिका का मतलब एवरेज निकालना होता है। हमें एवरेज ऐसे भी निकाल सकते हैं हम कि क्या करें हम, हम देखें भाई साइड के नंबर उठा लिए मैंने, साइड के नंबर उठा लिए तो बीच का नंबर हमारे पास बचे ये दो। अब दो नंबर पे निकालना है, एक सौ सोलह दशमलव छः और एक सौ अठारह दशमलव सात, इस पे निकालना है छः और छः बारह, बारह और एक तेरह, कोई डाउट इसमें? एक हासिल, सात और सात चौदह, चौदह और एक पंद्रह, एक हासिल, एक दो तीन और ये हो गए दो। अब बताओ कितने नंबर है माध्यिका के लिए? एवरेज है, एवरेज क्या है? Sum of all number upon दो से डिवाइड कर दो एकम दो, दो एकम दो, दो सत्ते चौदह, ठीक है ना, दो छिक बारह, कोई डाउट? दो छिक बारह, एक हासिल अच्छी, दो पंजे दस, तो कितना? एक सौ सत्रह दशमलव पैंसठ। कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है? एक सौ सत्रह दशमलव पैंसठ है ऑप्शन में। हाँ ऑप्शन में कौन सा है? विकल्प नंबर चार है। कौन सा है ये? विकल्प नंबर चार। कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है? आ रहा है समझने अच्छे से, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए अगला देखिए, देखिए क्वेश्चन है पिता और पुत्र की आयु में पंद्रह वर्ष का अंतर था। तो देखो पंद्रह वर्ष का अंतर था, इसका मतलब ये पिता तो बड़ा रहा होगा, पिता क्या रहा होगा? बड़ा। तो मैंने कहा पिता की, फादर की, फादर की वर्तमान प्रेजेंट एज, भाई प्रेजेंट एज कितनी रही होगी? एक्स रही होगी। तो बताओ पुत्र की कितनी हो गई? पुत्र की होगी एक्स माइनस पंद्रह। अब क्या कर रहा है? पांच वर्ष पूर्व, मतलब पीछे जाना है, तो पीछे जाऊंगा मैं, फादर के लिए पीछे गया एक्स माइनस पांच और ये एक्स माइनस पंद्रह माइनस पांच, मतलब पंद्रह एक्स माइनस कितना हो गया? ये एक्स माइनस बीस हो गया। अब क्वेश्चन ये है, पांच वर्ष पूर्व पिता की आयु अपने पुत्र की आयु की दो गुनी हो जाती है। कौन गुना हो जाता है? भाई पिता दो गुनी हो जाते हैं, तो जब इसको दो गुना करेंगे तो कुछ नहीं है, बराबर में लगा के दो का गुणा यहाँ कर दीजिए, तो ये कितना हो गया? एक्स माइनस पाँच बराबर टू एक्स माइनस चालीस। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है? क्लियर है? देखिए ये उधर चला गया, एक्स बचा, ये प्लस के चालीस आ गया, तो माइनस प्लस माइनस और पैंतीस हो गया, तो एक्स की वैल्यू आ गई पैंतीस। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? पैंतीस आ गई। कोई डाउट? एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? पैंतीस आ गई। अब क्या पूछा? प्रेजेंट पूछा, तो बताओ प्रेजेंट में फादर की एज कितनी हो गई? पैंतीस साल। पुत्र की कितनी हो गई? पैंतीस माइनस पंद्रह हो गई कितनी? बीस साल। आंसर। कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है? आगे समझ लें, कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है ना? समझ लीजिए। अच्छा एक चीज और समझिए, देखिए एक चीज और समझिए, देखिए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आगे समझने क्वेश्चन समझिए। अब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ इस चीज को समझिए। देखिए भाई पैंतीस साल बीस साल है प्रेजेंट, पांच वर्ष मैं पहले जाऊंगा तो पांच वर्ष का मतलब हो गया तीस साल फादर हो गए और बीस साल के ये हो गए, सॉरी कितने के, पंद्रह के ही हो गए, पाँच वर्ष। ये इसके दो गुना है, हाँ दो गुना है। तो ऑप्शन से भी अगर मैं करने बैठा, मान लो इसको अगर मैं पूरा भूल जाऊँ, अगर मान लो मैं ऑप्शन से भी करने बैठा तो बताओ ये है प्रेजेंट का, ये सब क्या है प्रेजेंट का, तो बताओ प्रेजेंट के लिए मैं इसको साफ कर दूँ, हो गया वो कॉपी, मैं सेव भी कर लेता ताकि आपको मैं दे सकूँ। देखिए देखिए भाई पाँच वर्ष पूर्व मैं पहले जाऊँगा तो पाँच वर्ष के हिसाब से ये पंद्रह साल का हो गया, ये हो गया बीस साल का। बताओ क्या ये इसका दो गुना है? नहीं है दो गुना। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कहना है, इसके अकॉर्डिंग चलो पाँच वर्ष ये प्रेजेंट है, पाँच वर्ष पूर्व चलो तीस साल का ये हो गया भाई, और पंद्रह साल का ये हो गया, कितने का पुत्र हो गया पाँच वर्ष पहले पंद्रह साल का, क्या इसका दो गुना है? हाँ इसका दो गुना है, तो ऑप्शन ही यही हो गया टिक मारने के लिए। आपको इसमें पूरा दिमाग नहीं लगाना है। फिर ये चीज़ क्लियर है कैसे सॉल्व करते हैं ऑप्शन से, आगे समझने। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सात, प्रथम पाँच सम संख्याएँ दो चार छह, इनके वर्गों का योग। तो बता दो का वर्ग हो गया चार, ठीक है ना, दो का, चार का, छह का, आठ का और दस का, तो ये हो गई कितनी, पाँच संख्याएँ। इनका क्या पूछा, औसत पूछा, बट्टे में कितना आ गया, पाँच आ गया। कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं। चौसठ और छत्तीस सौ, सौ और सौ कितने हो गए, दो सौ, दो सौ और बीस कितने हो गए, दो सौ बीस, दो सौ बीस बटे पाँच, पाँच से चला कितनी बार, दो बार, बाईस दूनी कितना हो गया, चौवालीस। तो बताओ आंसर कितना आ गया, चौवालीस आंसर। कोई डाउट इसमें, ये चीज क्लियर है। आगे समय ने कितना हो गया, चौवालीस, विकल्प नंबर तीन, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर एट, यदि त्रिज्याओं का योग और दो वृत्तों के केंद्रों के बीच की दूरी क्या हो जाए, बराबर हो जाए, तो बताओ इनमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है। देखिए भाई दो त्रिज्या हैं, मान लो पहले मैंने पहले इसके अकॉर्डिंग किया, वृत्त बाहरी रूप से स्पर्श करते हैं, मतलब ये है वृत्त ऐसे स्पर्श करते हैं, मतलब पहले वाला ही सॉल्व किया मैंने, क्लियर है। अब देखो क्या करा है, यदि त्रिज्याओं का योग, यदि त्रिज्याओं का योग, भाई त्रिज्या ये हो गई ये वाली आर वन, ये हो गई are to, clear है। त्रिज्याओं का योग मतलब R one plus R two, पहले स्टेटमेंट से कर रहा हूं मैं। दो वृत्तों के केंद्र के बीच की दूरी के बराबर होता है। चलो दो वृत्त के केंद्र, एक ये केंद्र है ओ, एक ये केंद्र है ओ वन, क्लियर है। इन दोनों के बीच की दूरी, दूरी कितनी है, ये दूरी है R one plus R two. दोनों क्या है आपस में बराबर है, वो भी यही कह रहा है, दोनों क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। पता चल गया स्टेटमेंट हमारा क्या है, पहला सही है। पहले स्टेटमेंट से हमारा क्या हो गया, क्वेश्चन अब डिफाइन कर रहा है कि हाँ जो क्वेश्चन कहना चाह रहा है वो हमारे स्टेटमेंट वन से क्लियर हो रहा है। ये चीज क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए एक शहर की वार्षिक वृद्धि पर दो प्रतिशत, देखिए दो प्रतिशत का मतलब कितना होता है, ये होता है एक बटे पचास। वृद्धि का मतलब हो गया ये इक्यावन बटे पचास। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है। यदि वर्ष 2020 में, 2020 में डेढ़ लाख था, कितना था, डेढ़ लाख जनसंख्या थी, तो 2023 में पूछना चाह रहा है, मतलब दो हजार, दो हजार बीस से 2023, मतलब तीन साल का डिफरेंस है। तो हर साल वृद्धि हो रही है, हर साल वृद्धि इक्यावन बटे पचास की, इक्यावन बटे पचास की और इक्यावन बटे पचास की। तो ये तो है तीन साल बाद ये कितनी हो गई, ये तो पूछा है क्वेश्चन, कितनी हो गई। देखिए कैसे पता चलेगा आप, देखिए भाई तीन जीरो से तीन जीरो गई, पचम पच्चीस, पच्चीस छः कितने हो गए डेढ़ सौ, कोई डाउट। तो ये हो गया इक्यावन गुणा इक्यावन गुणा इक्यावन गुणा छः बटे पाँच। क्या आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते? ये चीज़ क्लियर है, हो जाएगा सॉल्व, बताइए जल्दी। ये चीज़ क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं इसमें आ रहा है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है ए और बी संयुक्त रूप से एक व्यवसाय शुरू करते हैं। ए द्वारा किया गया निवेश द्वारा किए गए निवेश के सात गुना है। देखो ए जो निवेश कर रहा है, जो पूंजी लगा रहा है, वो क्या है, बी से सात गुना है, बी से सात गुना है। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो पूछा है क्या, तो दो लाख पिचहत्तर हजार के वार्षिक लाभ में ए का हिस्सा कितना हो, किसका पूछा है, ए का हिस्सा। ए का हिस्सा कितना है, सात है। ए का हिस्सा कितना है, ए का हिस्सा कितना है, सात है। किस पे, आठ पर। इनटू, इनटू कितना, इनटू पूछा आपसे दो लाख पिचहत्तर हजार। कोई डाउट, दो लाख पिचहत्तर हजार, कोई डाउट तो नहीं है। आगे समय ने कोई डाउट। चलिए देखिए आठ से गया, आठ तीन चौबीस, आठ तीन चौबीस, ठीक है ना, आठ चौक बत्तीस, आठ चौक बत्तीस, आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस छः, ठीक है ना, एक जीरो और लगा दिया, ठीक है ना, आठ सत्ते छप्पन, आठ पंजे चालीस, तो ये पता चल गया कितनी बार गया, ये गया चौंतीस हजार तीन सौ पचहत्तर बार चला गया। अब सात का गुणा करना, सात पंजे पैंतीस, सात पंजे पैंतीस, सत्तू सत्तू उनचास, उनचास और तीन कितने हो गए, बावन हो गए, कितना हो गया, बावन हो गया। अब देखिए ठीक है, सात के इक्कीस, इक्कीस और पाँच कितने हो गए, छब्बीस हो गए, कितने हो गए, छब्बीस हो गए। सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो कितने हो गए, तीस हो गए, कितने हो गए, तीस हो गए। सात के इक्कीस, इक्कीस और तीन कितने हो गए, चौबीस हो गए, कितने हो गए, चौबीस। तो कितना आ गया, दो लाख चालीस हजार छह सौ पच्चीस जनसंख्या थी वृद्धि के बाद। पहले कितना था, दो लाख पचहत्तर हजार, कितनी थी, दो लाख पचहत्तर हजार। कोई डाउट? अच्छा अच्छा ए का पूछा है तो ए का हिस्सा कितना हो गया, दो लाख चालीस हजार छह सौ पच्चीस रुपए। कोई डाउट? दो लाख चालीस हजार छह सौ पच्चीस रुपए, विकल्प नंबर तीन। ये चीज क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह, त्रिभुज ए एक्स वाई जेड, भाई एक्स वाई जेड ऐसे हैं त्रिभुज एक्स वाई जेड, फिर है त्रिभुज P Q R, X Y X Y छह रेशियो और पी क्यू एक रेशियो है, और P Q R, P Q R का एरिया है छह सेंटीमीटर। तो बताओ एक्स वाई जेड का एरिया कितना होगा, तो बताओ कितना होगा। एक की वैल्यू कितनी है, छह है, एक की वैल्यू कितनी है, छह है। कोई डाउट क्लियर है? आगे समझने चलिए देखिए इसको सही कर लेना थोड़ा सा, मैं सही कर रहा हूँ। ये आएगा छत्तीस, कितना आएगा यहाँ, छत्तीस आएगा। कितना है ये, छत्तीस होगा। इसको सही कर लीजिएगा आप, मैं इसको सही कर रहा हूँ। ये छः की जगह कितना करना है आपको, छत्तीस करना है। तो बताओ कितना है ये, छत्तीस है सेंटीमीटर स्क्वायर। तो मैं कहूँगा भाई एक की वैल्यू कितनी है, छत्तीस है, तो बताओ छः की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक दो सौ सोलह। तो इसको कटने का तरीका ये है भाई, क्या है, भुजा है एक, इसके लिए भुजा कितनी है, एक। अच्छा इसके एरिया कितना हमें नहीं पता, इसका एरिया है कितना, एरिया एक्स मान लिया मैंने, कितना मान लिया, एक्स मान लिया। इसका एरिया कितना है, छत्तीस। क्लियर है? आप अगर मेरी वीडियो देखो एमटीएस की, मैंने आपको वहाँ बहुत अच्छे तरीके से समझाया ये होता क्या है। क्लियर है? तो देखिए ये एरिया कितना जाएगा, एरिया हो जाएगा एक्स बराबर छत्तीस गुणा छः, तो एक्स बराबर कितना होगा, छत्तीस गुणा छः का मतलब है दो सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है? ये चीज़ क्लियर है कि नहीं? आगे समझने, कोई डाउट तो नहीं है? आगे समझने, भाई समरूप त्रिभुज में योगांतर अनुपात क्या होते हैं, एरिया के बराबर होते हैं, ये याद रखिएगा। क्लियर है? चलिए अगला देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, गीता एक अपार्टमेंट खरीदती है, उसके लिए ईएमआई का भुगतान करती है, उसकी मासिक आय अस्सी हजार रुपये है। भाई मासिक आय कितनी है, अस्सी हजार रुपये। कितनी है मासिक आय, अस्सी हजार रुपये है। समझो कितनी है, अस्सी हजार रुपये। वह अपने बच्चों की शिक्षा पर पंद्रह प्रतिशत, कितने शिक्षा पर पंद्रह परसेंट, घरेलू कामकाज पर चालीस परसेंट, जीपीएफ में दस परसेंट भेजती है, बचत खाते में पंद्रह परसेंट का बचत करती है। तो बताओ टोटल कितना खर्चा कर लिया, पंद्रह और पंद्रह तीस, तीस और दस चालीस, चालीस और चालीस अस्सी परसेंट का खर्चा हो रहा है। तो बताओ बचा कितना रहा होगा, बीस परसेंट। तो क्लियर है? तो क्या और शेष राशि मतलब वही राशि, कौन सी शेष राशि बीस परसेंट ईएमआई के रूप में करती है, ये तो पूछा है। तो बताओ अस्सी हजार रुपये उसकी सैलरी थी, अस्सी हजार का बीस परसेंट ही तो देना है उसे, भाई ईएमआई के रूप में क्या देना है भाई, अस्सी हजार का बीस परसेंट देना है बस। तो बताओ परसेंट क्या कहती है, दो जीरो खा जाती है, आठ दूनी सोलह, एक दो तीन, एक दो तीन, तो कितना आ गया सोलह हजार आंसर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं। ऑप्शन नंबर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर आ गया आपके पास एक। कोई डाउट, जल्दी कॉपी करिए इसे, जल्दी कॉपी करिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, जल्दी क्वेश्चन करिए, जल्दी करिए।
हो गया। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्वेश्चन करिए इसे। वृत्ताकार ट्रैक पर हो रही 1200 मीटर की एक दौड़ में ए और बी एक स्थान से, देखो एक ही स्थान से चल रहे हैं, मतलब मैं कहूँ रिलेटिव स्पीड यूज हो रही है भाई, यहाँ से चल रहे हैं और एक ही दिशा में चल रहा है, तो एक दिशा में चलते हैं तो रिलेटिव स्पीड क्या होती है, रिलेटिव स्पीड हो जाती है आपके पास minus A difference of B, ऐसे समझो ये चाल है ए और बी, क्लियर है। आगे समझने तो पूछा क्या है, दूरी दे रखे 1200 मीटर, अच्छा चल कैसे रहे हैं, एक ही दिशा में चल रहे हैं 18 किलोमीटर प्रति घंटा और 27 किलोमीटर प्रति घंटा, भाई दिशा सेम है, दिशा सेम है तो रिलेटिव स्पीड हो गया, दोनों का अंतर 27 में से 18 गया तो रिलेटिव स्पीड कितनी हो गई, नौ, 9 किलोमीटर प्रति घंटा। कोई डाउट इसमें, ये चीज क्लियर है। आगे समझने तो पूछा है दौड़ शुरू होने के लिए कितने समय बाद, समय बराबर दूरी, दूरी है 1200 मीटर, चाल कितनी है 9 किलोमीटर को चेंज कर लिया पांच बट्टे अठारह, अठारह ऊपर पहुंच गया, कोई डाउट भाई पा-, 9 से गया 2 बार, कोई डाउट, 5 से गया 2 बार, ठीक है, बारह दूनी चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, तो कितना 480 सेकंड, कोई डाउट इसमें, कोई डाउट तो नहीं है। आगे समझने, जल्दी कॉपी करिए इसे, जल्दी कॉपी करिए इसे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है 67.5 प्रति केजी मूल्य के चावल 60 प्रति केजी मूल्य वाले चावल के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि औसत मूल्य चौसठ सिक्सटी फोर प्रति केजी प्राप्त हो जाए। देखो मिश्रण दे रखा है आपके पास 64, पहला दे रखा है आपको 67.5, दूसरा दे रखा है 60, किस अनुपात में मिलाया है, 60 में से सॉरी चौसठ में से 60 गए तो बचे 4, 67.5 में से 64 गए तो कितने बचे 3.5, कोई डाउट भाई पॉइंट से हटा के यहाँ गए 0, तो ये तो अनुपात है। 5 से कितनी बार गया, 5 से गया 8 बार, 5 से कितनी बार गया 7 बार, तो किस अनुपात में मिला रहे हैं, 8 अनुपात 7 के अनुपात में इसको मिला रहे हैं, तो आंसर कितना आ गया 8 अनुपात 7। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, दो बेलनों की त्रिज्या दो अनुपात एक के अनुपात में है और उनकी ऊंचाई इतने इतने है, ठीक है ना, तो उनका आयतन का अनुपात पूछा। देखो आयतन क्या होता है, pi R square into H one, ratio पूछा है pi R square H, clear है। तो हो गया पहला आयतन, तो पाई से पाई कट गया। चलिए आर की वैल्यू कितनी है, त्रिज्या है 2, 2 का उसका कितना हो गया 4 हो गया, इंटू एच वन कितना है 5, एच वन कितना है 5, यहाँ are to कितना है 1 है, are to कितना है 1, 1 का स्क्वायर कितना हो गया 1 हो गया, एच टू कितना है, देखिए एच टू वहां कितना है 2 है, 2, कोई डाउट, 2 से कितनी बार गया 2 बार, कितना गया 10 अनुपात 1 आंसर।
कोई डाउट इसमें? क्लियर है ये चीज़? आगे समझने क्लियर है, आ रहा है समझने, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। ए एक कार्य को 30 दिन में करता है, देखिए ए है एक कार्य को 30 दिन में कर रहा है और बी उसी कार्य को 50 दिन में कर रहा है और सी उसी कार्य को कितने में कर रहा है, 40 दिन में। तो बताओ कुल कार्य कितना हो गया? कुल कार्य आपको पता होना चाहिए, एलसीएम लेते हैं तो पूरा एलसीएम कितना आएगा, 60 आ गया, एक जीरो और बढ़ा दे 600। तो मैं कहूँगा इसका एक दिन का काम हो गया 20, भाई 50 में से 5 से 0 से 0 बारह पंजे साठ, बारह पंजे साठ, कोई डाउट? 0 से 0 पंद्रह चौक साठ, कोई डाउट? क्लियर है ये चीज। अब क्वेश्चन है यदि ए को एक दिन, यदि ए को एक दिन बी की सहायता से और अगले दिन, अगले दिन सी की सहायता से, ये दो क्वेश्चन है। तो मतलब यह है ए और बी, ए और बी कितना काम कर रहे हैं, 32 काम कर रहे हैं एक दिन में। फिर दोनों ये ए और सी कितना काम कर रहे हैं, ये काम कर रहे हैं 35, कितना काम कर रहे हैं 35। तो मैं कहूंगा दो दिन में किया गया कार्य, दो दिन में किया गया काम कितना हो गया, 67 हो गया। कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है, ये चीज क्लियर है। दो दिन में किया गया कार्य कितना हो गया, 67। बताओ कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है? आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है, इतना क्लियर है। चलिए अब देखो ये काम है, मुझे काम लाना इसके बराबर। भाई अगर मैं 10 से गुणा करूं, 10 से गुणा करने पे 670 हो गया तो मतलब बड़ा है, समझो। अब मान लो मैं इसको 8 से गुणा करके देखूं, भाई 8 से गुणा करूं, आठ सत्ते छप्पन, आठ छः अड़तालीस, अड़तालीस सौ कितना हो गया तिरपन, तो 536। कोई डाउट? 536 काम ये रहा। कितने दिन में हो गया ये? ये हो गया 16 दिन में। अब कौन करेगा भाई, पहले काम करेगा 32, मतलब ए प्लस बी, भाई 32 काम और हो गया। तो अब कितना काम हो गया, अब काम होगा पाँच आ पाँच बत्तीस, पाँच सौ छत्तीस, बत्तीस काम और हो गया। ये काम हो गया आपके पास पाँच छः आठ, फाइव सिक्सटी एट काम हो गया। किस में से? 600 में से। कोई डाउट इसमें? ये चीज़ क्लियर है? आ रहा है कि नहीं आ रहा समझने, इस चीज़ को याद रख लो, क्लियर है। अब देखो भाई 600 में से 568 गए तो कितना काम बचा, 32 काम बचा। इस काम को कौन करेगा, इस काम को करेगा अब ए सी। तो कितना काम है, बत्तीस बटे पैंतीस। तो बताओ कितने दिन हो गए, दिन हो गए 16 दिन, ये एक दिन और एक्स्ट्रा हो गया, तो कितने दिन हो गए, 17 दिन। 17 सही बत्तीस बटे पच्चीस दिन में ये काम क्या हो जाएगा, पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ये चीज़ क्लियर है? आगे समझना इस चीज़ से कोई डाउट तो नहीं है भाई। दो दिन में 8 दिन पहले काम करा रहे 16, फिर एक दिन किसने काम किया, ए प्लस बी ने एक दिन और काम कर लिया, टोटल हो गए 17 दिन, 32 काम बचा। अब कौन करेगा, 35 करेगा। एक दिन में काम कितना है, 35 है, तो पूरा काम होगा बत्तीस बटे पैंतीस, मतलब कि 17 सही बत्तीस बटे पैंतीस। कोई डाउट? क्लियर है? चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है ए डी एक वृत्त की स्पर्श रेखा है, ए डी वृत्त की एक स्पर्श रेखा है, ठीक है। ए बी सी एक छेदक रेखा है, छेदक का मतलब ऐसे, क्लियर है भाई, ए बी सी, कोई डाउट इसमें? क्वेश्चन है ए बी, ए बी है आपके पास आठ और बी सी कितना है दस है, तो आपको पता चलिए फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है ए बी का होल स्क्वायर बराबर ए बी गुणा गुणा ए डी, क्योंकि उसने काटा क्या है ए सी से, सॉरी किससे काटा है, अच्छा ये क्या है, ये है ए डी बेटा, क्या है ये मेरे साथियों, ए डी, तो ये हो गया ए डी का होल स्क्वायर, ए डी का होल स्क्वायर बराबर ए बी मल्टीप्लाई और ए सी, क्लियर है ए सी, कोई डाउट तो नहीं आता, क्लियर है ये चीज। चलिए ए बी की वैल्यू कितनी, ए बी की वैल्यू है आठ, ए सी की वैल्यू देखो यहाँ से यहाँ तक पूरी वैल्यू दस और आठ कितने हो गए, अठारह हो गए, अठारह गुणा आठ हो गए एक सौ चौवालीस। तो बताओ ए डी स्क्वायर है तो ए डी की वैल्यू कितनी आ गई, बारह आ गई, कितनी आ गई, बारह सेंटीमीटर आंसर। कोई डाउट इसमें, ये चीज क्लियर है, आ रहा है समझने, कोई डाउट तो नहीं है। ए डी की वैल्यू कितनी हो गई, बारह सेंटीमीटर, कोई डाउट, चीज क्लियर है, आगे समझने। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, एक टेलीविजन सेट का अंकित मूल्य अठारह हजार रुपये है, एक दुकानदार चालीस परसेंट की छूट देता है। देखिए अंकित मूल्य कितना अठारह हजार रुपये है, चालीस परसेंट की छूट दे दी तो मेरे पास अब हो गया कितना, साठ परसेंट, क्लियर है, बराबर। फिर कह रहा है दस परसेंट का लाभ कमाने के लिए टेलीविजन सेट का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य दस परसेंट लाभ करा हुआ है एक सौ दस बटे सौ। बताओ कोई डाउट यहाँ तक, दो जीरो से दो जीरो है, एक जीरो से एक जीरो किया, कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है, ये चीज क्लियर है कि नहीं, क्लियर है भाई। अठारह छह कितने होते हैं, एक सौ आठ, कितने जीरो है, एक दो तीन, एक दो तीन। सीपी निकालना, ग्यारह से भाग कर लिया, ग्यारह से भाग कर लिया, कोई डाउट है? चलिए ग्यारह से भाग कर लिया, ग्यारह नंबर निन्यानवे, ग्यारह नंबर निन्यानवे, कोई डाउट तो नहीं है। बचा कितना, नौ बचा, एक जीरो उतार लिया, क्लियर है। ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, तो देखो ऐसा ऑप्शन में सिर्फ एक ही है नाइन्टी एट, इसके बाद फाइव आ गए तो हमें पूरा सॉल्व भी नहीं करना, चीज क्लियर है। तो ऑप्शन कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर आ गया आपके पास दो। ये चीज क्लियर है कि नहीं? करना कैसे है, मान लो आपके पास दे रखा हो एम, तो फॉर्मूला होता है M R P multiply discount equal to C P multiply profit percent या लॉस परसेंट। क्यों हुआ भाई, कॉस्ट पर प्रॉफिट लगे या लॉस लगे वो क्या रहता है सेलिंग प्राइस। मार्केटिंग प्राइस पर डिस्काउंट लगे तो वो हमेशा क्या होता है selling price. Selling price selling price equal हो गए तो इसीलिए कॉस्ट प्राइस और मार्केटिंग प्राइस क्या हो गया, इक्वल हो गए। ये चीज क्लियर है। फॉर्मूला कहां से निकला है, कुछ नहीं है, कॉन्सेप्ट है और कुछ भी नहीं है। ये चीज क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए क्वेश्चन है दो संख्याओं का एचसीएफ उनके एलसीएम का एक सौ बीस हिस्सा है। देखिए क्वेश्चन है उसका एचसीएफ जो है उनके एलसीएम का, उनके एलसीएम का एक बटे बीस हिस्सा है। तो मैं कहूँगा एच सी एफ बटे एलसीएम बराबर, मैं कहूँगा एच सी एफ बटे एलसीएम बराबर एक बटे बीस है। कोई डाउट है इसमें? कह रहा है यदि एक संख्या 96 है और एलसीएम और एचसीएफ के बीच का अंतर 465 है, तो मतलब इनका अंतर कितना है? 19 रेशियो है। कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है। 19 रेशियो की वैल्यू है 465 है। कोई डाउट है? कोई दिक्कत तो नहीं है? क्लियर है? देखिए 19 से गया, ठीक है, 19 दूनी कितने हो गए? 19 दूनी हो गए 38, ठीक है ना, 7 बचे, क्लियर है। 19 चौक पूरे कंप्लीट हो गए, कितनी बार चला गया? 24 बार चला गया। कोई डाउट? क्लियर है। अब कह रहे एक संख्या कितनी है? 96 है, तो दूसरी संख्या कितनी होगी निकाल सकते हैं आराम से, कोई डाउट? चलिए पहली संख्या 96 इंटू दूसरी संख्या है एक्स बराबर, भाई एलसीएम कितना है? एचसीएफ है वन आर, ये कितना है? बीस आर, कितना है? बीस आर. कोई डाउट इसमें? कोई दिक्कत तो नहीं है। तो नाइन एक्स इक्वल टू कितना हो गया? एक्स इक्वल टू कितना हो गया? एक आर, तो एक आर की वैल्यू है चौबीस गुणा बीस गुणा चौबीस बटे नाइन्टी सिक्स, ये तो है, क्लियर है। तो देखो चौबीस से चला गया चार बार, चार से चला गया छह बार, छह दूनी बारह, तो कितना आ गया? एक सौ बीस आंसर। कितनी होगी दूसरी संख्या? 120। आपको करना क्या है, आपको पता है A into B equal to LCM multiply H C F, ये तो है, मैंने सीधे सीधे फॉर्मूला में रख लिया। एच सी एफ कितना है? वन आर है, एलसीएम कितना है? बीस आर है, तो आर की वैल्यू दे रखी चौबीस, मतलब चौबीस गुणा बीस गुणा चौबीस। कोई डाउट? चीज क्लियर है? आगे समझने, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए क्वेश्चन ग्यारह का स्क्वायर, ग्यारह का स्क्वायर और 112 का स्क्वायर कितना है? 144। पूछा है इसके बीच कितनी पूर्ण संख्या, मतलब इनके बीच संख्याओं कितनी है, मतलब ये कहना चाहे इनके बीच में संख्या कितनी है। ये चीज क्लियर है? आगे समझने, तो देखिए इनके बीच में कितना अंतर है, इसके बीच में अंतर कितना है? 144 माइनस 121 कितना है, इसके बीच में अंतर कितना है? 23 का। कोई डाउट? क्लियर है? आगे समझने, भाई 23 है लेकिन इसमें दो संख्या आपस में एक दो बार काउंट हो रही है, एक को मैंने माइनस कर लिया, कितना हो गया? 22 आ गया। तो बताओ कितनी संख्या है इनके बीच में? 22 संख्या आंसर। कोई डाउट? चीज क्लियर है? समझो कैसे किया, मान लो मैंने 5 और 9 के बीच में संख्या पूछना चाह रहा हूं कितनी है, 5 और 9 के बीच में संख्या कितनी है, 5 और 9 के बीच में कौन कौन सी संख्या आती है, इस चीज को समझिए। 5 और 9 के बीच में 6 आ गई, 7 आ गई, 8 आ गई, कितनी संख्या है? 3 संख्या है, मतलब इन दोनों के बीच में बीच का अंतर देखिए 4, उसमें से एक और माइनस कर लीजिए कितना आ गया? 3। समझिए भाई 11 और 20 के बीच में कितनी संख्या कौन कौन सी हो गई, एक 12 हो गई, 13, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह और उन्नीस। काउंट करिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। टोटल कितनी संख्या आ रही है? आठ आ रही है। निकालने का तरीका वही, दोनों को माइनस कर लिए नौ, एक और माइनस कर लिए कितना आ गया? आठ आंसर आ गया। कोई डाउट इसमें? ये कॉन्सेप्ट क्लियर है भाई? दोनों के बीच की संख्या पूछे, एक सौ चौवालीस में से एक सौ इक्कीस गए तो बचे तेईस, तेईस में से एक गया तो कितने हो गए? बाईस आंसर। कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है साइन ए इक्वल टू कितना है? आठ बटे सत्रह है। तो बताओ आठ बटे सत्रह है, क्लियर है। तो ये हो गया सत्रह, ये हो गया आठ, तो आठ पंद्रह सत्रह ट्रिपलेट होता है, आठ पंद्रह सत्रह ये तो होता है। चलिए भाई कॉट ए, कॉट ए का मतलब कितना हो गया? कॉट ए का मतलब हो गया कितना? लंब बटे आधार, लंब बटे, लंब बटे आधार। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है? कोई दिक्कत, सॉरी सॉरी सॉरी, कॉट का है ना, तो कॉट का मतलब हो गया आधार बटे लंब, आधार बटे लंब। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है, कोई डाउट? सेक का मतलब कितना होता है, जल्दी बताइए, बताइए। कर्ण बटे आधार कितना होता है? कर्ण बटे, कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे, कर्ण बटे, कर्ण बटे आधार। कोई डाउट, क्लियर है? आधार, आधार कितना है? अच्छा आधार है आपके पास पंद्रह, पंद्रह। चलिए दोनों का एलसीएम आ गया एक सौ बीस। कोई डाउट, कोई दिक्कत नहीं है भाई? पंद्रह का मैंने गुणा किया, पंद्रह का होल स्क्वायर हो गया दो सौ पच्चीस। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है, कोई डाउट? चलिए सत्रह अट्ठे कितने होते हैं? सत्रह अट्ठे होते हैं एक सौ छत्तीस। कोई डाउट? चले दोनों को जोड़ा, छह और पांच कितने हो गए? ग्यारह हो गए, ठीक है ना। तीन और दो पांच, पांच और एक छह, हासिल थी ना, दो और एक तीन। अब बताओ ये क्या हो गया? एक सौ बीस था, कितनी बार चला गया? एक सौ बीस गुणा तीन, तीन सौ साठ हो गया। तो मैं कहूंगा तीन सही एक बटे एक सौ बीस, तीन सही एक बटे एक सौ बीस आंसर। कोई डाउट इसमें? ऑप्शन है? हाँ है ऑप्शन। ऑप्शन कितना है? ऑप्शन है आपके पास सी। ये चीज क्लियर है, आगे समझने। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन, एक आयताकार भूखंड की लंबाई, एक आयताकार भूखंड की लंबाई चौड़ाई की, चौड़ाई की तीन गुनी है, चौड़ाई की तीन गुनी है। यदि आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल, आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, कितना दे रखा है? सत्ताईस सौ। कितना दे रखा है? सत्ताईस सौ। तीन से चला गया नौ बार, तो x की वैल्यू कितनी आ गई? x की वैल्यू आ गई कितना? तीस। कोई डाउट, कोई दिक्कत तो नहीं है? तो पूछा है आयताकार भूखंड की चौड़ाई कितनी है? भूखंड की चौड़ाई है x, तो x की वैल्यू कितनी है? तीस ही है। तो आंसर कितना आ गया? दो। विकल्प नंबर दो कौन सा हो गया? तीस। चौड़ाई तो हमारी ये है ना भाई, चौड़ाई हमारी ये है, चौड़ाई x है तो मतलब चौड़ाई कितनी हुई, तीस ही होगी, क्योंकि x की वैल्यू कितनी आई है, तीस आई है आंसर। कोई डाउट तो नहीं है, ये चीज़ क्लियर है। आगे समझने कोई डाउट समझ नहीं आ रहा है अच्छे से, चीज़ क्लियर है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए किसी संख्या के तीन से विभाजित होने की शर्त क्या है। देखो मान लो कोई भी संख्या तीन से विभाजित होने की शर्त क्या है, आपको पता होना चाहिए। तीन से विभाजित का सम का मतलब यह है कि उसमें जितने भी अंक हैं, जितने भी अंक हैं उसका योग करिए और तीन से भाग कर लीजिए। ये तो उसका मतलब है, तीन का तो मतलब ये है संख्याओं का योग निकाल लीजिए और तीन से भाग कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। चलिए पहले पढ़िए, उस संख्या के अंतिम दो अंक तीन से विभाजित हो या नहीं, ऐसा कोई रूल नहीं है। क्लियर है। उस संख्या के विषम और सम संख्याओं के योग का अंतर क्या तीन से विभाजित होगा? नहीं, यह भी गलत है। तीसरा है उस संख्या का अंतिम अंक या तो जीरो हो या तो कोई नहीं, ऐसा तो क्या कहलाता है, दो की विभाजकता कहलाती है। उस संख्या के अंकों का योग, उस संख्या के अंकों का योग तीन से क्या हो जाए, विभाजित हो जाए तो क्या कहलाता है? हाँ, ऑप्शन क्या हो गया, कथन नंबर कौन सा हो गया, चौथा सही है, या मैं ये कहूँगा विकल्प कौन सा सही है, चौथा सही है। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, आ रहा है समझने, कोई डाउट? चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है दस रेफ्रिजरेटर, दस रेफ्रिजरेटर और चार मोबाइल का क्रय मूल्य कितना है, दो लाख दस हजार, दो लाख दस हजार, दो लाख दस हजार, जबकि छह, जबकि छह रेफ्रिजरेटर और दो मोबाइल का क्रय मूल्य है एक लाख बाईस हजार, एक लाख बाईस हजार। कोई डाउट है इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। अब देखो क्या मैं समान कर सकता हूं, हाँ मैं दो का गुणा करके इसको समान कर लूं, दो का गुणा करूंगा तो ये कितना बन गया, दो से छह दूनी बारह आर प्लस चार एम, दो से गुणा किया दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो एक हम दो, एक दो तीन। भाई दोनों को डिफरेंस कर लूं तो एम से एम कट गया तो बारह आर में से दस आर गए तो कितने बचे, दो आर बचे, दो आर की वैल्यू कितनी हो गई, एक दो तीन, एक दो तीन, तो इन तीनों को हटा दो भाई, चार में से जीरो गए तो चार बचे, चार में से एक गए तो तीन बचे, कोई डाउट। एक आर की वैल्यू कितनी आ गई, एक आर की वैल्यू आ गई सत्रह हजार। ये चीज क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है। अब देखो यहां मैं रख दूं या मैं यहां रख दूं, निकल सकती है, हाँ निकल सकती है। अगर मैं यहाँ रखूं तो क्या कर लूं भाई, दस का गुणा हो जाएगा भाई दो लाख दस हजार, दो लाख दस हजार में से एक जीरो है, सत्रह ये है, एक दो तीन, भाई दस का गुणा करने पे ये बन गया। तो बताओ चार एम ही तो बचे, ये कितने बचे, चार एम बचे, चार एम की वैल्यू कितनी है, टेन गुणा आर, कितना सत्रह हजार है, गुणा कर दूंगा दस का तो एक लाख सत्तर हजार हो गया, एक लाख सत्तर हजार में माइनस कर लूँ जीरो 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 जीरो, ग्यारह में से सात गए चार, और चार से डिवाइड करने पे ये कितना बन गया, दस हजार बन गया, कितना बन गया, दस हजार, आंसर आ जाएगा। अब बताओ यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। उसने पूछा क्या है, उसने पूछा है दो एक रेफ्रिजरेटर, एक रेफ्रिजरेटर की वैल्यू है कितनी है, सत्रह हजार है, कोई डाउट? और पूछा दो मोबाइल का मूल्य, भाई एक मोबाइल का मूल्य दस हजार है तो दो मोबाइल का मूल्य कितना होगा, बीस हजार होगा। कितना हो गया, बीस हजार। तो पूछा इनका मूल्य कितना, बीस और सत्रह हो गए सैंतीस हजार। कितना गया आंसर आ गया कितना, सैंतीस हजार आंसर। कोई डाउट इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं है? आ गए समझने। ऑप्शन कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर चार। ये चीज़ क्लियर है, आ रहा है समझने, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर हो रहा है ना? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए क्वेश्चन, एक विद्यालय की क्लास में, अच्छा कक्षा ग्यारह में चालीस छात्रों ने भौतिक विज्ञान, सत्रह ने जीव विज्ञान और बीस ने रसायन विज्ञान विषय चुना। यदि क्लास ग्यारह में छात्रों की कुल संख्या साठ थी, ठीक है ना, और इन सभी छात्रों ने यहाँ वर्णित तीन विषयों में से कम से कम एक विषय चुना। चलिए इसको भी बताते हैं, ठीक है, क्योंकि स्पेस कम है मेरे पास, इसको मैं अभी बताता हूँ जब तक और क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, ये याद रखिएगा। चलिए इसको देखिए, क्वेश्चन निम्नलिखित का मान क्या होगा, one plus cot A plus tan A, फिर साइन माइनस कॉस ए, फिर है sine A cos A upon sine cube A minus cos cube A. क्या नहीं कर सकते? कर सकते हो भाई। मान लो मैंने ए की वैल्यू पुट करी थर्टी फाइव, सॉरी थर्टी, अब तो हो जाएगा ये भाई, होगा कि नहीं होगा भाई, थर्टी पुट कर दो इसको, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं है, चीज़ क्लियर है, आ रही समझने, कोई डाउट तो नहीं है, ये चीज़ क्लियर है भाई। थर्टी पुट करना, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, क्लियर है, इसको कर लोगे आप। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित आंकड़ों की माध्यिका ज्ञात कीजिए। भाई आंकड़ों की माध्यिका, माध्यिका के लिए अभी समझा मैंने, बढ़ते हुए क्रम में लिखो पहले। भाई बढ़ते हुए क्रम में लिखूंगा, सबसे छोटा नंबर है दस, पहले काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, भाई नौ है वैल्यू। अब नौ का मतलब ये है तीन ये चार ये हो गई, चार ये हो गई, बीच में जो नंबर है वही क्या होगी, माध्यिका होगी, बीच वाला नंबर, बीच वाला नंबर क्या होगा, माध्यिका, मतलब चार नंबर, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार चार और एक नौ, ये तो है। अब ये समझा ना, माध्यिका के लिए बीच का नंबर देख लो, बीच में सिर्फ एक आ रहा है। अब बस हमें चार नंबर के बाद पांचवा नंबर देखना, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए दस, दस के बाद कौन सा बड़ा नंबर है, दस के बाद है पंद्रह, पंद्रह के बाद है अठारह, अठारह के बाद है बीस, चार हो गए, एक नंबर पर पता चला वही उसकी क्या होगी, माध्यिका होगी, क्योंकि चार नंबर आ गए, पांचवा नंबर माध्यिका होगी, फिर चार नंबर चलेंगे, कोई डाउट तो नहीं। इसके बाद बीस के बाद है इक्कीस, तो डायरेक्ट आंसर आ गया, कौन सा है इसका, ऑप्शन नंबर चार है इसका विकल्प। कोई डाउट, ये चीज क्लियर है, आगे समय ने क्लियर है कि नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए पांच सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन को, देखो एक घन को एक सौ पच्चीस घनों का प्रयोग करके, भाई एक सौ पच्चीस घनों का प्रयोग कर रहा है, समझो इसके लिए स्पेस मिल जाए। चलिए कोशिश करेंगे यही समझाने, ठीक है ना, ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए।
भाई पाँच सेंटीमीटर भुजा है, कितनी है? पाँच सेंटीमीटर। कह रहा है एक सेंटीमीटर को 125 घनों का मतलब 125 घनों का मतलब हो गया पाँच का क्यूब। कितना होगा? पाँच का क्यूब, मतलब इसमें जो ब्लॉक बनेंगे वो कितने के बनेंगे? पाँच के ब्लॉक बनेंगे। तो बताओ जब पाँच के ब्लॉक बनेंगे तो मैं ऐसे बना लूँ ब्लॉक, एक दो तीन चार बन गए कि नहीं भाई? पाँच हो गए, एक दो तीन चार पाँच घन हो गए। चलिए इसको ऐसे बनाइए अब, एक दो तीन चार पाँच बन गए। अब इसको जोड़ लीजिए, एक दो तीन चार, क्लियर है। अब इसको जोड़िए, एक दो तीन चार, क्लियर है? क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? आ रहा है समझने, कोई डाउट तो नहीं है? चलिए देखिए, मैं कहूं इस पूरे बड़े घन का, अब क्या है, जिसमें से प्रत्येक की भुजा एक सेंटीमीटर, भाई एक सेंटीमीटर, अब इसकी भुजा कितनी हो गई, यहां से यहां तक की हर भुजा कितनी हो गई, एक एक सेंटीमीटर। इसको मैंने बाहर निकाल लिया, मतलब इसको भाई इसको मैं बाहर निकालूंगा, समझना, इसको मैं बाहर निकालूंगा। जब मैं बाहर निकालूंगा, देखो ये मैं ऐसा समझो, कुछ चीज है मेरे पास, मैं कैसे समझाऊं, चलो ये मान लो ये घन है, घन है, मैंने इसको काटा, एक भुजा ये बाहर आएगी निकल कर, कितनी आएगी, एक भुजा ये आएगी, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांच, मतलब कितने फलक बाहर निकल कर आएंगे, पांच फलक बाहर निकल, अंदर वाला तो कट के बाहर हो गया, उसको कोई मतलब ही नहीं है। बताओ कितने फलक बाहर निकले, मैंने इसको बाहर निकाला, पांच फलक वाला बाहर निकल गया। अब देखो ये वाला फलक यही यूज हो रहा है, ये वाला फलक इस सभी में यूज हो रहा है, तो मतलब यहाँ बनने वाले फलकों की संख्या कितनी है, चार है। समझना एक एक चीज, कितनी है, चार है। हर फलक का भुजा कितनी है, एक सेंटीमीटर है, समझना, क्लियर है। तो बताओ एक फलक के लिए कर्व सरफेस एरिया कितना होगा, एक फलक के लिए कर्व सरफेस होता है सिक्स ए स्क्वायर। टोटल हो गया, कितने बन रहे हैं, टोटल बन रहे हैं कितने, चार बन रहे हैं, क्योंकि पांचवा तो जो है वो बड़े वाले में ही बन रहा है, समझना एक ही चीज। तो भुजा कितनी है, एक है, तो छह गुणा एक गुणा चार, टोटल हो गया चौबीस। समझो इसको, टोटल कितना हो गया, चौबीस सेंटीमीटर। ये मैं कहूँगा चौबीस, क्लियर है, आगे समझने, चौबीस सेंटीमीटर उसके। कोई डाउट? बाहर निकालने वाले का हो गया ये, सिर्फ बाहर निकालने वाले का, अभी तो हमने कुछ भी नहीं किया। क्या अच्छा ठोस पृष्ठीय क्षेत्र पूछा है, क्लियर है, आगे समझने, कोई डाउट तो नहीं है। अब देखो, अब हमारे पास क्या है, अब हम बड़े वाले का भी निकाल लें। बड़े वाले का मैं पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालूंगा तो ये हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर।
छः, भाई बड़े वाले के लिए भुजा कितनी है? पाँच, तो पाँच का होल स्क्वायर कितना हो गया? पच्चीस गुणा छः कितना हो गया? डेढ़ सौ। कोई डाउट? तो पूछा है एक घन हटा दिया जाता है, भाई एक घन हटा दिया तो शेष ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल, एक घन हटा दिया डेढ़ सौ में से क्या कर दूं चौबीस और जोड़ दूं तो ठोस शेष हो जाए चौ डेढ़ सौ प्लस चौबीस कितना हो गया, ये हो गया एक सौ चौहत्तर सेंटीमीटर आंसर। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा ना कितना आ गया, एक सौ चौहत्तर सेंटीमीटर। ये चीज़ क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है, ये चीज़ क्लियर है कि नहीं आ रहा है समझने, इस चीज़ को समझ लीजिए कितना हो गया एक सौ चौहत्तर सेंटीमीटर। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए इस क्वेश्चन को जल्दी करिए, कराया हुआ क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। आप मेरी एमटीसी की क्लास लोगे तो इस क्वेश्चन मैंने आपको कराया है और ये सभी क्वेश्चन हमारी बुक से भी आए हुए हैं। जो इतने क्वेश्चन करा रहा हूँ, एक दो क्वेश्चन नहीं आए, जैसे मान लो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, वो क्वेश्चन अच्छा था, है ना, और क्वेश्चन नंबर अभी प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन कराया मैंने, ये भी क्वेश्चन तो थोड़ा नया है, करना कैसे इसको हम समझाएंगे। देखिए करिए इस क्वेश्चन को जल्दी करिए, ट्वेंटी नाइन जल्दी करिए, क्या है क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, करिए जल्दी से। हो गया। चलिए देखिए क्वेश्चन कराया हुआ है मेरा, ये क्वेश्चन, क्वेश्चन है sine x plus sine square x, तो अब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं sine x equal to one minus sine square x क्या होता है कॉस स्क्वायर एक्स, तो ये हो गया कॉस स्क्वायर एक्स। कोई डाउट यहां तक क्लियर? चलिए इसको देखिए जरा ध्यान से देखिए क्या है, ये है कॉस फोर एक्स का होल स्क्वायर प्लस इसको देखिए ये है कॉस टू एक्स का होल स्क्वायर। मैं कहूंगा A square plus B square, A square plus B square plus two A B. भाई क्या टू लगाए? हाँ टू लगाए। ए, ए की वैल्यू कितनी है? कॉस की पावर चार एक्स, बी की वैल्यू कितनी है? कॉस की पावर टू एक्स। चेक करो, चेक करो जरा, ये है ए, ये है B, A square plus B square plus two A, A और बी, ये दो है, तो ये क्या बन गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये हो गया cos four x plus cos टू एक्स की पावर कितनी हो गई, दो हो गई। कोई डाउट? अब चेक करिए, कोई डाउट, डाउट तो नहीं है। चलिए यहाँ देखिए कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू कितनी है, साइन एक्स है, तो इसको मैंने लिखा sine square x plus cos square x. भाई ये कितना होता है, ये होता है आपके पास वन, तो ये हो गया वन का होल स्क्वायर कितना हो गया, वन का होल स्क्वायर कितना हो गया, वन सेंटीमीटर, मतलब वन सेंटीमीटर कहाँ से आ गया। ये चीज़ क्लियर है। आगे क्वेश्चन, क्वेश्चन क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है, चीज़ क्लियर हो रही है, बताइए कोई डाउट तो नहीं है, चीज़ क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी, दो संख्याओं का एच सी एफ ग्यारह और उनका L C M six nine three है, एक संख्या का सेवेंटी सेवन है, सेवेंटी सेवन है तो दूसरी संख्या कितनी होगी, ग्यारह गुणा सिक्स नाइन थ्री। ग्यारह से चला गया कितनी बार, सात बार, सात से चला गया कितनी बार, सात नाम तिरसठ छः, साठ नाम तिरसठ, कितना आंसर आ गया, निन्यानवे आंसर आ गया। कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है, आगे समझने कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर हो रही है कि नहीं। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर प्रोबेबिलिटी का। इसके लिए मुझे जगह चाहिए, जगह चाहिए तो मैं एक काम कर सकता हूँ साथियों, मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ, ठीक है ना, करिए आप जब तक क्वेश्चन करिए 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 करिए, मैं अभी कर रहा हूँ आपका ये काम कर रहा हूँ जल्दी। इस क्वेश्चन को जब तक आप करिए मैं स्पेस बना लूँ बस, थोड़ा सा स्पेस चाहिए फिर तो मैं कर ही लूँगा। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या है, आप पढ़िए। क्वेश्चन है, एक विद्यालय की क्लास इलेवन में चालीस छात्रों ने फिजिक्स, फिजिक्स में सत, ठीक है ना, चालीस छात्रों ने फिजिक्स, देखो मैं ऐसे बना रहा हूँ फिगर, फिगर बनाऊं मैं आपको यहाँ समझाने के लिए।
समझो भाई, चालीस है फिजिक्स के, फिजिक्स के सत्रह है बायोलॉजी के, सत्रह है बायोलॉजी के और बीस है, बीस है आपके पास केमिस्ट्री के। कोई डाउट तो नहीं है। यदि क्लास ग्यारह में छात्रों की कुल संख्या साठ थी और इन सभी छात्रों ने यहाँ गणित तीन विषयों में कम से कम एक विषय चुना और इनमें से ठीक पांच विद्यार्थी, ठीक पांच विद्यार्थियों ने सभी तीनों विषय चुने। समझना, चलो मैंने कहा ये है अगर पी क्यू आर, ठीक है ना, कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। अच्छा इसके लिए मैंने मान लिया ये हो गया एक्स वाई जेड, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है। चलो मैं पूरे का निकालूं, मैं पूरा कितना है P Q R, P Q R. अच्छा यहां क्या है, यहां है X plus Y plus Z बराबर कितना है साठ। लेकिन साठ में से कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं, कौन से पांच विद्यार्थी ऐसे जो कम से कम एक विषय चुन रहे हैं, तो पांच माइनस करके कितना बन गया पचपन। कोई डाउट तो नहीं है, कोई डाउट तो नहीं है, चीज क्लियर है। आगे समझने, कोई डाउट। इनमें से ठीक पांच छात्रों ने सभी तीन विषय चुने। अब सभी तीन विषय चुन रहे हैं तो बताओ अगर सभी तीन विषय चुनेंगे तो हमारे पास P plus Q plus R, चलो तीन विषय चुनेंगे तो देखो समझना एक चीज अच्छे से समझो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, क्लियर है। आगे समझने देखो अगर ये दो बार विषय चुनेगा, एक्स दो बार चुनेगा, वाई भी दो बार चुनेगा, ठीक है ना, और जेड भी क्या होगा दो बार चुनेगा। तो दो बार चुनने के बाद ये होगा दो कॉमन हो गया X plus Y plus Z. अब देखो ये कितने बन रहे हैं भाई, फिजिक्स के लिए कितने हैं चालीस, फिजिक्स के लिए कितने चालीस हैं, ये है सत्रह हैं, ये है कितने बीस हैं, टोटल हो गए सात। ये कितना पाँच और दो सात, कितना हो गया सतहत्तर हो गए, कितना हो गया टोटल हो गया ये सतहत्तर। कोई डाउट इसमें? देखो मैंने इसको माइनस कर लिया तो माइनस करने में ये पूरा कटा, यहाँ रह गया एक्स प्लस वाई, ये हो गया X plus Y plus Z. सतहत्तर में से पचपन गए तो कितने बचे बाईस बचे। कोई डाउट? सतहत्तर में से पचपन गए तो कितने बचे, एक्स प्लस वाई कितने हो गए, एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी हो गई, अच्छा प्लस पंद्रह, सॉरी भाई पाँच भी तो है, पाँच तीन बार आएगा, एक बार एक्स के साथ आएगा, फिर वाई के साथ आएगा, फिर जेड के साथ आएगा, तो यहाँ हो गया एक्स प्लस पाँच, सॉरी अरे तेरी प्लस में समझना, ठीक है ना, मैं यहाँ समझा रहा हूँ अभी, एक मिनट रुकिए बस, थोड़ा सा एक मिनट वेट करिए, सो मैं सही कर लूँ ताकि आपको दिक्कत ना आए। देखिए भाई पाँच पाँच कितनी बार हैं, तीन बार होने तो पंद्रह हो गया, इक्वल टू में कितना हो गया सतहत्तर हो गया। भाई सतहत्तर में माइनस कर लूँ तो इधर ये हो गया पाँच, सत्रह में से पाँच गए दो, ये हो गया बासठ। अब बताओ अब माइनस करो, बासठ में से पंद्रह पचपन गए तो कितने बचे सात गए, कितने बचे सात गए, कितने हो गए सात। कोई डाउट तो नहीं है। X plus Y plus Z की वैल्यू कितनी हो गई सात आ गई, क्लियर है। अब देखो क्या मैं पी क्यू आर एस की वैल्यू नहीं निकाल सकता? हाँ मैं निकाल सकता हूँ पी क्यू आर एस, तो मैं निकालूं पी पी क्यू आर की वैल्यू हो गई पचपन में से सात गए, पचपन में से सात गए, बचे अड़तालीस। बचे कितने? अड़तालीस बचे। कोई डाउट? कोई डाउट? ये वो हैं जो कम से कम एक सब्जेक्ट लेते हैं। कौन है ये? कम से कम एक सब्जेक्ट ले रहे हैं। तो उसने पूछा यही है कि कम से कम ग्यारह में से क्या पूछा है, इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि इस स्कूल के छात्र क्लास ग्यारह के एक यादृच्छिक रूप से चुने गए छात्र ने तीन विषयों में ठीक एक विषय चुना है। तो बताओ कितने विषय हैं? अड़तालीस हैं। कितने हैं? अड़तालीस हैं। भाई क्लियर है? Probability equal to P equal to कितना होगा? अनुकूल बटे टोटल प्रायिकता। तो अनुकूल कितने होगा? अड़तालीस, टोटल कितने? साठ हैं। टोटल कितने? साठ हैं। माइनस डिवाइड कर ले, बारह से गया, बारह से बारह चौक अड़तालीस, बारह पंजे साठ। तो अगर डिवाइड करूँगा तो ये होगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव। कितना गया? जीरो पॉइंट सेवन फाइव। कोई डाउट इसमें? अच्छा आठ पंजे चालीस, zero point eight, zero point eight कितना होगा? Zero point eight zero answer. कोई डाउट तो नहीं है? ये चीज़ क्लियर है? आगे समझना कितना आंसर होगा? Zero point zero point eight zero. Clear है? चलिए बताइए जल्दी, यहाँ तो कोई डाउट तो नहीं है? ये चीज़ क्लियर है? आगे समझने कोई डाउट नहीं आना चाहिए इस क्वेश्चन में। क्लियर है? चलिए अब थोड़ी सी बात करते हैं यहाँ तक। देखिए ये सभी जो क्वेश्चन है मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल दे रहा हूँ। देखिए थोड़ी सी बात कर रहे हैं हम इस टाइप की बुक्स की, ताकि आपको अभी सीजीएल का पेपर है आपको पता चल गया होगा, है ना, एडमिट कार्ड भी आ गया है। देखिए ये बुक है हमारी सीजीएल की। इस ये बुक इतनी अच्छी तरीके से हमने इसको क्वेश्चन इसमें डाले गए हैं कि आपको आने वाली परीक्षा में, जैसे मान लो अभी आपको पता है SSC CGL का पेपर हो गया स्टार्ट, चौदह तारीख से स्टार्ट है, सत्ताईस तारीख तक चलने हैं। आप एंड टाइम पर जो भी दिन आप बचे हैं, जो भी बचे हैं, आप हमारी सीरीज को लेकर आइए, विजयी सीरीज सीजीएल की ले लीजिए और सीएचएसएल की ले लीजिए। इसमें आपको नॉन रिपीटेशन क्वेश्चन मिलेंगे, ताकि एंड टाइम पर आपको जो रिपीटेशन क्वेश्चन होते हैं ना, उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। क्योंकि रिपीटेशन क्वेश्चन करने में दिक्कत बहुत आती है, बार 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 वही क्वेश्चन आते हैं। इसमें हर एक सेट्स के साथ साथ हमने क्वेश्चन इस तरह से डाले हैं कि आपको कोई भी रिपीटेशन क्वेश्चन नहीं मिलेगा। हर क्वेश्चन नया है, हर क्वेश्चन हम कोशिश करते हैं कि हर साल आए हुए क्वेश्चन में से हम अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो सिंगल क्वेश्चन होते हैं उनको उठाएं। तो रिपीटेशन क्वेश्चन करने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। आप इस कोशिश करिए कि अभी मार्केट में इस बुक को जाइए, परचेस कीजिए और आने वाली जो आपकी परीक्षा है सीजीएल की चौदह तारीख से, और मैं गारंटी दे रहा हूँ इस हमारी सीरीज से, इन दोनों सीरीज से, कौन सी, SSC CHSL और सीजीएल, इस दोनों सीरीज को लगा के जाइए। आपकी पूरी गारंटी मैं दे रहा हूँ कि लगभग अस्सी से नब्बे परसेंट क्वेश्चन हमारी बुक से ही आएंगे। इस चीज़ पे बहुत मैंने, हमने, मैंने बहुत खासकर फोकस करके इस बुक को तैयार करवाया है।
ये रखिए, पूरी टीम इस बुक में लगी हुई थी, कई सालों से टीम लगी हुई है बुकों में। हमारी बुक देखिए, आप मार्केट में जाइए, बुक देख लीजिए क्या है, मैंने आपको पूरी बुक दिखा दी। आपको क्वेश्चन और दिखा देना ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। देखिए क्वेश्चन भी हमने बहुत अच्छे तरीके से करे हैं। देखिए मतलब हर एक क्वेश्चन इसमें नॉन रिपीटेशन क्वेश्चन है ताकि आपको आने वाले समय में कोई दिक्कत ना आए। तो आप कोशिश करिए, आप ऑनलाइन जाइए, है ना, हम आपको लिंक प्रोवाइड करवा दे रहे हैं, तुरंत लिंक प्रोवाइड करा दूंगा मैं, क्लियर है। उस लिंक पे जाइए, सीजीएल और सीएचएस की बुक परचेस कीजिए। मान लो आपको डिलीवरी में टाइम लग रहा है तो आपका जो लोकल एरिया, कोई भी लोकल एरिया है, उनसे बोलिए अग्रवाल Examcart की हमें एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल की विजयी सीरीज बुक दे दो मैथ की और रीजनिंग की। कोशिश करो आप सब ले लो, है ना, आपको फ़ायदा बहुत होगा इस बुक से। आपको नॉन रिपीटेशन क्वेश्चन है, इससे बहुत अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिलेगा। आप मार्केट में जाइए, कोशिश मेरी पूरी यही रहेगी आप सबके साथ में कि आने वाले परीक्षा में मैं आपको अब जो पेपर कराऊंगा सीजीएल के, आपको कोशिश ये रहेगी इसी में से आपको क्वेश्चन दिखा के चलूँगा कि देखो ये क्वेश्चन हमारे इस बुक से आया है, ये क्वेश्चन हमारे इस बुक से आया है। हर एक क्वेश्चन मैं आपको दिखाता जाऊंगा। लगभग 80-90% क्वेश्चन इस हमारी बुक से तैयार है। ये चीज़ क्लियर है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और इस वीडियो को जितना हो सके उतना लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, ताकि आप, ताकि आपके आने वाले समय में जो भी वीडियो मैं आपको डालूंगा या लाइव आऊँगा तो आपको तुरंत पता चल जाए कि हाँ सर लाइव आ चुके हैं या सर की कोई वीडियो आ चुकी है। और आप ध्यान दीजिए एक चीज़, मेरी एसएससी एमटीएस जो अभी पेपर हुआ था उसके पूरे सेट, कितने सेट थे, 51 सेट में आपको ऑनलाइन आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ विद सॉल्यूशन के साथ। कैसी सॉल्यूशन जाएगी कैसे नहीं जाएगी आपको पता होना चाहिए। एसएससी एमटीएस में क्या किया है इस बार आपको पता है ना कि क्वालिफाइंग नेचर कर दिया मैथ और रीजनिंग में। क्या बस पास करो, आपकी मेरिट लगेगी सिर्फ और सिर्फ किस पे, जीएस पे और इंग्लिश पे आपकी मेरिट लगनी है पूरे 50 नंबर पे। तो कोशिश यही रखिए कि आप अपनी अच्छे से तैयारी करिए और लगे रहिए। मुझे पूरी उम्मीद है आपका SSC CGL का पेपर बहुत अच्छे से जाएगा। आप पेपर बहुत अच्छे से फोड़ कर आओगे, आप इसकी बेफिक्र रहिए, आप कभी भी घबराना मत एग्जाम के लिए। क्लियर है, आपके लिए हम पूरे चौबीसों घंटे तत्पर तैयार हैं। आपका कोई भी एग्जाम आएगा तो हम तुरंत क्वेश्चन कराएंगे। देखिए हमने आपको एसएससी मेंस का क्वेश्चन कंप्लीट करा दिए, ठीक है ना, इससे आपको कुछ ना कुछ मिलेगा सीखने के लिए। चलिए धन्यवाद, नमस्कार।